अब मेरी अगली टिप्स लहसुन के छिलके को लेकर के बहुत यूजफुल है, इसको कभी भी नहीं फेंकिएगा। तो जब भी लहसुन का छिलका छीलती थी, इस तरह के जिपलॉक बैग में रखती जाती थी तो बहुत सारा छिलका इकट्ठा हो गया है। अब इसको एक डब्बे में रख देते हैं। अब दूसरी कमाल की चीज़ है मिर्च का डंठल, जिसको हम फेंक देते हैं। बाजार से जब भी मिर्च लाते हैं हमेशा डंठल को अलग करके रखिएगा, इससे मिर्च कभी भी नहीं सड़ेगी। और ये जो डंठल है इसको भी नहीं फेंकना है, उसी डब्बे में डाल देते हैं जिसमें लहसुन का छिलका है। अब यहाँ पर एक लहसुन ले लिया है खड़ा, इसमें चार पांच मिर्ची डाल देनी है और इसको कूट देना है, रफली चॉप करना है। अब सोच रहे होंगे कि चटनी बन रही है क्या? नहीं नहीं फ्रेंड्स, चटनी नहीं बन रही है, बहुत ही कमाल की चीज़ बन रही है। अब इस कूटे हुए लहसुन मिर्च को उसी डब्बे में डाल देना है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल है इसकी। अब यहाँ पर दो एलोवेरा की पत्तियां ली हैं, छोटी-छोटी पत्ती थी मेरे पास, अगर बड़ी पत्ती हो तो एक ही लीजिएगा। इसको भी इसमें रफली चॉप करके डाल देना है। अब इसमें ढेर सारा पानी डाल देना है, आधा लीटर से ज़्यादा ही पानी डालना है, दो तीन गिलास पानी डाल दिया है। अब इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें एक बराबर मिक्स हो जाए। अब इसको ढक के 24 घंटे ऐसे ही रहने देना है। 24 घंटे हो चुके हैं, एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें बराबर मिक्स हो जाए। अब इसको छान लेना है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल वाला कीटनाशक बनके रेडी हो गया है, जो कि बिना केमिकल का है। जी हाँ फ्रेंड्स, लहसुन जो डाला था हमने उसमें इतना स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है कि कीड़े उससे दूर भागते हैं। मिर्ची में बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो पौधों के लिए अच्छे होते हैं। और एलोवेरा तो आपको पता ही है ना कि जानवर भी उसको नहीं खाते हैं, कीड़ों के लिए, इंसेक्ट्स के लिए बहुत हार्मफुल होता है वो। तो इन तीनों को मिला करके जो हमने कीटनाशक बनाया है, रियली बहुत इफेक्टिव है ये। और इस तरह का स्प्रे बॉटल नहीं हो तो ये घर में इस तरह का खाली बॉटल होता है ना स्प्रे वाला, उसमें भर लीजिएगा। और पौधे के ऊपर में वीक में एक बार ज़रूर स्प्रे करना है, पत्तियों के ऊपर में भी और उसके जड़ में भी। तो आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, कभी भी आपके पौधे में कीड़े नहीं लगेंगे, स्पेशली बरसात में और जाड़े के दिनों में जो कीड़े लगते हैं ना सफ़ेद सफ़ेद, वो बिल्कुल भी नहीं लगेंगे।